हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल लैंड ऑफ वीडियोस में। तो आज हम डिस्कस करेंगे half wave rectifier के बारे में। तो इसके साथ ही हम समझेंगे कि half wave rectifier का कंस्ट्रक्शन क्या है और इसकी वर्किंग कैसे है। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर हमारा video पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि rectifier होते कितने टाइप्स के। रेक्टिफायर्स टू टाइप्स के होते हैं, half wave rectifier और full wave rectifier. Full wave rectifiers के आगे दो टाइप्स और आती हैं, centre tap full wave rectifier और bridge wave full wave rectifier. जो half wave rectifier है उसमें सिर्फ एक डायोड लगा होता है और जो centre tap full wave rectifier है उसमें दो डायोड्स लगे होते हैं और जो bridge wave full wave rectifier है वो उसमें फोर डायोड्स लगे होते हैं। अब ये कैसे काम करते हैं हम ये जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले rectifier की डिफाइन से। Rectifier क्या होता है? वो एक तरह का डिवाइस होता है जो एसी करंट को डीसी करंट में चेंज करता है। It is a device that converts AC current into direct current. और जो एसी करंट को डायरेक्ट करंट में चेंज करने का जो प्रोसेस है उसको कहते हैं हम रेक्टिफिकेशन। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं half wave rectifier के कंस्ट्रक्शन से। तो जैसा आप डायग्राम में देख सकते हैं कि लेफ्ट हैंड साइड से इनपुट हम इसमें दे रहे हैं, एसी सप्लाई मींस दे रहे हैं, और इसमें एक दो तरह के प्राइमरी कॉइल्स लगे हुए हैं, पी वन और P two, step down transformer के साथ, और दो सेकेंडरी कॉइल लगे हुए हैं एस वन और एस टू, जो जंक्शन डायोड के साथ कनेक्ट हैं through R L. R L means load resistance. जो हमारा आउटपुट आएगा वो लोड रेजिस्टेंस के थ्रू आएगा। तो बात करें इसकी वर्किंग के बारे में। वर्किंग में जब हम पॉजिटिव हाफ साइकिल के बारे में बात करेंगे तो उसमें सेकेंडरी कॉइल जो एस वन है वो पॉजिटिव के साथ कनेक्ट होगा और जो एस टू है वो नेगेटिव के साथ कनेक्ट होगा, और जो हमारा प्राइमरी कॉइल पी वन है उसे हम नेगेटिव के साथ कनेक्ट करेंगे और जो पी टू है उसको हम पॉजिटिव के साथ कनेक्ट करेंगे। अब अगर देखें तो जो एस वन है वो पॉजिटिव के साथ कनेक्टेड है और जो डी वन का एक साइड है वो भी पॉजिटिव के साथ ही कनेक्ट है।
तो अगर हम देखें तो ये फॉरवर्ड बायस इनमें अप्लाई होता है। जैसे कि हमने पहले वीडियो में पढ़ा था कि फॉरवर्ड बायस कैसे होती है कि when P is connected to positive terminal of the battery and N is connected to negative terminal of the battery, कि जब P हमारा पॉजिटिव टर्म बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट होता है और जो N है वो नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट होता है, तो जो सेम चार्जेस हैं वो रिपेल करते हैं और अंदर की तरफ उनका जो चार्जेस है वो अंदर की तरफ जाने लगते हैं और जो उनके पोटेंशियल बैरियर जो उनका साइज़ है वो छोटा हो जाता है और कंडक्शन शुरू हो जाती है। तो इसमें भी वही अप्लाई हुआ है कि इसमें डी वन डायोड जो है वो हमारा एक साइड से पॉजिटिव है और जिस तरफ सेकेंडरी कोइल एस वन लगा हुआ है वो भी उस तरफ पॉजिटिव ही है, तो पॉजिटिव पॉजिटिव हो गए तो इसमें भी फॉरवर्ड बायस वाला आ गया, तो इसीलिए यहाँ पे भी कंडक्शन शुरू हो जाएगी और जो हमारी आउटपुट है वो आर एल के थ्रू बाहर आएगी। आप इसके डायग्राम में भी देखिए कि जो इसमें पल्सेटिंग डीसी आउटपुट आ रही है वो किस टाइप की आ रही है। एसी देखिए, एसी इनपुट हमने कैसे इसमें डाला था और डीसी आउटपुट कैसे आ गई है। अब अगर बात करें हम नेगेटिव हाफ साइकिल की, तो नेगेटिव हाफ साइकिल भी बिल्कुल वैसे ही है, लेकिन इसमें हम जो P1 प्राइमरी कॉइल है उसको हम पॉजिटिव से कनेक्ट करेंगे और जो P2 है उसको हम नेगेटिव करें, नेगेटिव से कनेक्ट करेंगे। ड्यू टू कंडक्शन हम जो S1 है सेकेंडरी कॉइल उसको हम नेगेटिव से कनेक्ट कर देंगे और जो S2 है वो पॉजिटिव हो जाएगा। So due to which diode D one becomes reverse bias, कि मतलब जब देखिए डायग्राम में कि जब हमने S1 को नेगेटिव से कनेक्ट किया है और जो D1 है हमारा वो उस साइड्स में पॉजिटिव है, तो इसमें हम रिवर्स बायस अप्लाई हो रहा है। रिवर्स बायस में क्या था कि जब P is connected to negative terminal of the battery and N is connected to positive terminal of the battery due to attraction of different charges, की मतलब ऊपर P के पास पॉजिटिव है और नीचे वो नेगेटिव से कनेक्ट है और दूसरी तरफ N नेगेटिव से कनेक्ट है और जो उसका नीचे बैटरी है वो पॉजिटिव है, तो जो उनका अट्रैक्ट होंगे वो आपस एक दूसरे की ओर और, और जो चार्जेस हैं वो बाहर की तरफ आएंगे और जो उनका साइज़ है, जंक्शन साइज़ है और पोटेंशियल बैरियर है, वो साइज़ इंक्रीज़ हो जाएगा और कंडक्शन उतनी ही कम हो जाएगी। तो हम यही कह सकते हैं कि रिवर्स बायस हो रहा है इन दोनों में apply during negative half cycle, तो इसमें कंडक्ट नहीं होगा और जो करंट है वो लोड रेजिस्टेंस के थ्रू नहीं आ पाएगा, आउटपुट वोल्टेज हमें नहीं आएगी। तो उम्मीद है आपको half wave rectifier समझ में आ गया होगा।
अगर आप इस क्वेश्चन को टेन मार्क्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, वैसे ये इम्पोर्टेंट भी है टेन मार्क्स के लिए, तो आप इसमें कंस्ट्रक्शन जब पहले लिखेंगे तो बाद में आप पॉजिटिव हाफ साइकिल लिखेंगे, तो उसमें साथ ही आप फॉरवर्ड बायसिंग के बारे में भी लिख सकते हैं और उसके बाद जब नेगेटिव हाफ साइकिल के बारे में लिखेंगे फिर उसके बाद आप रिवर्स बायसिंग के बारे में लिख सकते हैं। और अगर आपको इसमें थोड़ा और बड़ा करना है तो आप इसमें फ़िल्टर्स के बारे में थोड़ा लिख सकते हैं कि फ़िल्टर्स क्या होते हैं जो डीसी आउटपुट में रिपल्स को कम करने के लिए काम आते हैं, जैसे कि कैपेसिटर्स और इंडक्टर्स एटसेट्रा। अगर आप फॉरवर्ड बायसिंग और रिवर्स बायसिंग के बारे में जानना चाहते हैं तो इन दोनों का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया हुआ है, आप वहां से फॉरवर्ड और रिवर्स बायसिंग के बारे में जान सकते हैं। तो आज का video यहीं तक है। अगर video अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.